माननों देवलोग से आगमन हुआ हूँ, मानने जे किसी खामे को मिटाना का उतर देट तो बैठा हूँ, उस तरह से आपका जन्म हुआ, जन्म हुआ ये कि माँ बाप की उमर प्रोड बनने के तैयारी मी थी, याने पुज्योगी राज के साथ बहिने थी, साथ बहिनों मैंसे पांच की तो शादियां हो गए थी, वो जमाना था, बच्चेों के शादियां पहले हो जाती थी, जली हो जाती थी, और साथ के ओपर ये भाई हुआ, तो भाई होने के बाद में, पहला प्रस्तान बाप ने किया, और दूसरा प्रस्तान मान ने किया, यान फिर सोला वरस की उमर में बजन की त्याग की तब की योग्य गुजनों के समागम से एक ललज जगी चेतना बैड़ा होई पढ़ते पढ़ते आबो वाले मांडोली वाले युगिरे शांति सुझे के समस्क्र समागम में आए आए लेकिन पडिवार वाले एकल संतान होते के न में आते हैं बार बार ले जाते हैं बार एकलिया तक के परिवार में दभा बनाने के लिए तीन-तीन सब्भन के रिस्ति कीए परनती शचे योगिरे राजनिय तीनों शखपन Summen में चुपे से जाकरके जिनके सास्थ मिरिस्था हुआ था उने चुंद्रे उडा करके बेहन का रिष्टा बनाते हुए आगेड चलते गए। सोला से छपीज साव यान दस साव का कठोर परिश्रम लाएं फिर परिवाद चले ले जाएं। ऐसा करते हैं योगियाज शान्ति शुचिन आपने अध्यापन के लिए संस्कार्च करने के लिए कम से कम आपको साड़े चार साल पर सक आपको हरी दौर गुर्पर में पढ़ाने के लिए बेज दिया। वापीश आए दिक्षा लेने के आतुरता बढ़ेगी। हरी वाद चाहते नहीं थी आग्या थी नहीं। लेकिन योगिरायज में देखा और दिक्षा तो लेगा। लेकिन मैं दूँ कैसे चौक कियो योगिरायज सौयम जाने की भुटतावायमी थी। देवराज मैं तो जा रहा हूं दिवाराँ, मैं जा रहा हूं तुझे दिक्षा लेना हूं, तो अपने यतिन सुभाईक पास में दिक्षा लेना हूं. योगिराज भी चले गए, अब कहा है अतिन सुभी जी दो तेन साल और मंदुली में समाज के वावसा गया दिन अस्त, यतियों के गुरुओं के समागम रहते हो ते अध्यन किया, अन्त में अब क्या करना पढ़ाई के लिए उत्त जवाबदारी किया, तो उस जमाने में गु वो फर्लोदी के निवाशी थे और रियासत का इन दिवान थे, उनना इस मांडुली संक्त से ये समाचार दिये, कि देवरामजी का आप फर्लोदी भेजदो, मैं इने जापूर ले जाओंगा, बाउं का अध्यन देवां के सक्षम बना करें कि योगिराज के गादी पर पि अध्यामी वर अध्यक्त, बागरा से बैठना था, जोत्व तक जाना था, बीगांदार होते हुए आके चलना था, बागरा आये, वहां उद्यन चलना था, भीड थी, समाधाय उपी थी, पड़े बैंदर थे, बोल्ड लगे हुए थी, महुल था, क्वाने गुर्माचल मिलते हैं, इतने समाध को देखा, प्रभावसाली चेरा, प्रभावसाली भाषा, प्रभावसाली शरीर, सब कुछ भारावा तेज था, जो कि उपर वाले ने, कि ऐसी गजव की जगह बता दी थी, कि जो धौलपुर रियासत के जमाने में, धौलपुर रियासत के जमाने में, जायस्वाल दिगंबर जहन होते हुए भी, दो गाउं की जागिरी के मालिक थे, लेकिन शान मात्र की बात यह उन्हों छोड़ दिया, और दादा गुर रजी समाद के शिश भलगे, जैसा यतनी समाद को देखा, नवेदन किया, कि गुर्देप मेरे गुरुर सांदिर सुझी ने आपके लिए पहर भी किये, आपके लिए भला मंद दिये, कि तो दिक्षा लेकिन के पास लेना, वही बात आती है कि आग्या लेओं, वही आप मात्मत्य का अनुमत्य लेओं, इस तबस्ष्य योगीराज ने का, गुर्दे मैं पडिवर्म आके लाओं, सबको नकारतिये योगीराज के बास रहा हूं, और सबको नकारतिये में अपने लक्ष्व जाना चाह रहा हूं, आप से मेरा आग्या निवेतन कि मुझे आप दिक्षा मेरी आग्या सीड़े, पांदा दिन साथ चलो, बाग्रा से हर्जी आए, और हर्जी में दो जार उतरते दो में दिक्षा हो गई, साथो जिवन की अच्छी जिवन चलिया शुरू होई, जहां गुरु सानिती मजबूत हो, और जहां आस्ता मजबूत हो, वाँ प्रभाव अपने आप प्रगद होता है, उसको दिखाने की दुर्द नहीं होती, यतिन शुमाज ने जब अपना अंतिम शमय देखा के मुझे जाना है, तब अपने प्रवर, नम्मर दो, नम्मर पहले तो वल्लवजी जिमार सब थे यतिन शुमाज के शिश्यों में, और नम्मर दो में विद्याचन शुमार सब थे, लेकिन वल्लवजी मार सब असाद्ते विमारी से कमी उमर में चले गए, और विद्याचन शुमाज उस समय प्रवर सब सब से शिश्ष्ट बढ़िल थे, विद्या चन्शुमास को बुला करका कि विद्या अपने जाने के तैयारी है यह वर्तमान के स्थित्य देख रहा हूं मुझे लगता है आगे संप रहेगा नी एकता रहेगी नी समश्यार समधाय खड़ी हो जाएगी समधाय की साथ रहना और विशेस करके शान्ति मेरा सब को बुला ए विद्या बापजी से ही जहां शांती आए वह विद्या होना चाहिए और जहां विद्या है वहां शांति होना चाहिए तुम दोनों एक मेक बनके रहोगे और अन्यता ये अन्यता ये जंगलवास ये चड़ा जाएगा इसको भीड में रहना पसंद नहीं है उस उत्तर दय तो गुरु उचनों को भी नर्वान करते वी विद्याद चंद सुमरा साब की आचारी पत के समय आनक गिनत कशोटी आई फिर भी राम लक्षम्र की जोड़ी जो काम करके वो इतियास बना गए निरा बाद रुप से तमाम विरोद के बावजुद भी सारवान उमत से आचारी विद्याद सुमरा साब का पाटाश हुआ अनुशासे समुद्य आगे बढ़ता चला गया और ऐसा समुद्य आगे बढ़ता के राजिन सुमरा की जितनी भी नियो थी फांडेशन थी उन सबको यह दी आर्थिक और विच्ण का सिंचन करके दिया मजबूति देने का काम किया है तो आचारी विद्याद चंशुमा सब्या जैसे ही मौंध खेडा के जिनुद्यार की दूसरी प्रतुष्टा आई संपुन तिंति शुमारत में अलग जगी थी गाउं गाउं से नौकार से लिखवाई जा रहे थी मैंगलवास से सूरेना से पांथेड़ी से अलग-अलग संगों से अलग-अलग विक्तियों से नौकार्षियों का बुकिम होते होते विद्याद चंशुमार साब गाउं में गिया और राजगीर गाउं के बाद में मासुजी तिर्ष को मुंधख्यार की प्रतेश्टा हुई प्रतेश्टे के बाद का पहला चात्रमास हुआ पहला उध्यान हुआ है समुझागर साथ अलग-अलग प्रांतों में उच्छन करने की सजब हुए उत जमाना म च्रएजदर नियुक्राहानि में शान्तवीं जी और बॉलमुनी गुरुप में में था हम दोने मारवार की और रवाना हुए उत जमाने में जयनत्वीजेई जी दो थे एक सिस्षे में जयक द installing थे और एक शिश्षे में धर्मत्वीजी नौदिक्शित इन को लेकर कर के प लेखन जुर्जी पर लेक्षण जी इन दोनों भी दुक्री को रिखिया इस तरसे समधा मूंगरा से अलग अलग समय में एक दी वर्स में अलग हुआ जब हमारे अलग होने की बारियाइत शरब हमारे अलग होनी की बारी आई तो विद्या चुन सुमान में काफी अत्राज की शांती सब जा रहे तू क्यों जा रहे कुछ काण विशेश थे कुछ परस्तित सजिद हो चुकी थी वियार अलग होने का मानस बन चुका था में छोटा था विद्या बाबजी के टकोर में बड़ा मेठास था और पार ब्रस्तिता कुपती मंजे कहे लाड में छोटकिया थूनी माने रे तूनी शांती नमने ले क्यों करे बाबजी या काम मेरा ने आप दोनों साथ रहेंगे तब तक मैं आपके साथ रहूंगा जब आप मुझे आके देवा करने को थ्यारों मेरी कोई उतावर के तहरे नहीं अंत में नेने यह हुआ योगे न का विद्या बाबजी में दुबार आ जाओंगा लेकिन इस समय तो मुझे वियार करना मेरे मान पक्का बन चुका है अंत में शब्द निकल गया तो फिर तो सिध पानवा जीचा यह रिक्तस्तान की पूर्ती मापुरुशियों करते क्या वापुरिद समाच देखरी उस वेवास्तों को आच एक्ट्यूरेट अच्छा के लिए में सततत पर रहना चाहिए अच्छा के लिए में सततत पर रहना चाहिए आज इस बहनवाजी में योगी राज की 25 साल गिराज यहने 25 साल पूरे होगे मैं आपसे इतना ही कह रहा हूँ कि आज से मैं बहनवाजी तिर्थ की वेवस्ता से बार मुक्त होना चाहता हूँ और मैं हो जाओंगा चोंकि मेरा एक संकल्ब था कि मेरे गुरुनिया विश्याम लिया है तो मुझे भांडवाजी का काय कलब कर देना चाहिए यह काम मैंने बेख खुबी से किया है कड़ी मेनस से किया है कड़ी आपतों में किया है कड़ी विपतियों में किया है कड़ी आरोप प्रतरोप निंदों में भी किया है लेकिन मैंने काम अपना काम फूरा कर लिया अब आगे इस तत्की रोवस्ता रासवाल चातुरमास का मेरे चातुरमास के बाव इस साल यहां नहीं थे और आज भी मेरे बाव नहीं है परन्तु साचोर से दबाव था स्राहला में मेरे भी भाव थी डूर्शी और सुरा की विरंतियां थी बागरा में मेरे ले सब कुछ ताहरी कर चुके थे उनके भावी के खारिकम के लिए परन्तु यहां के ट्रस्ट में जब चर्चा चली कि बाणवाजी में चातुरमास की जैसे पांच साथ जिनार मिलके व वर्डशॉप के आदार पर गच्छा जी पती ने किस गिनित में आकरके बाणवाजी चातुरमास की जैब बुला दी कोई बात नहीं, वो मेरे से बड़े हैं, आखिर वो गच्छा जी पती हैं, उन्होंने किसी भी दाना सी जैब बुलाई है, तो मर्यादा को रखते हुए, मैं इस वर्ज चातुरमास बाणवाजी चातुरमास का प्रवेश, अशार सुधी ज्यारश, दिनांक 27, 2021 को चातुरमास के लिए मैं भनवाजी में प्रवेश होगा, और अब इस बारा महिने से,